Hello friends, आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल में स्वागत है। फ्रेंड्स, कॉम्प्लेक्स एनालिसिस पे लेक्चर नंबर 22 है। इस वीडियो हम जो पढ़ेंगे वो है हमारे पास Cauchy integral theorem. Cauchy integral theorem क्या होती है उसको हम प्रूव पढ़ेंगे और कोची इंटीग्रल थ्योरम किस तरह से यूज की जा सकती है हम ये भी अपने नेक्स्ट वीडियोज में हम पढ़ेंगे। If a function fz is analytic and its derivative f dash z continuous at all points inside and on the simple closed curve, sorry, on the simple closed curve C, then integration of fz dz equal to 0। यानी हमारे पास कोई फंक्शन होगा fz और वो फंक्शन हमारे पास एक सिंपल क्लोज कर्व, यानी कोई कर्व इस तरह से होगी, कोई कर्व है, ये क्लोज कर्व है C, इसके अंदर फंक्शन जो है वो fz जो है एनालिटिक है, यानी कि वो CR equation को सेटिस्फाई करता है हर पॉइंट के लिए और साथ ही कर्व पर, और f dash Z जो है वो कॉन्टिन्यूस है हर पॉइंट के लिए। Then उस कंडीशन में हमारे पास integration of f z d z equal to 0 होगा, ये हम प्रूव करेंगे। Let the region include by the curve C be R. हमने सपोज कर लिया कि ये जो कर्व है, रीजन है वो आर है, यानी ये जो रीजन है पूरा आर है, ये हमने सपोज कर लिया। एंड let F Z बराबर u plus iota we, जहाँ पे यू जो है रियल पार्ट होता है, वी जो होता है इमेजिनरी पार्ट होता है फंक्शन का। जेड बराबर क्या होता है, x plus iota Y, तो डी जेड बराबर d x plus iota d y। तो यहाँ से हम एफ जेड डी जेड को क्या लिख सकते हैं, u plus iota v d x plus iota d y। तो फ्रेंड्स इसको हमने अंदर मल्टीप्लाई किया इस तरह से, u plus iota v d x plus iota d y, तो u d x plus iota v d x और इसके अंदर मल्टीप्लाई किया तो आयोटा u d y, और ये माइनस यहाँ से क्यों आयोटा आयोटा को मल्टीप्लाई करो माइनस we D Y. अब रियल पार्ट और इमेजिनरी पार्ट को अलग अलग कर लिया। रियल पार्ट जो है वो u d x minus v d y plus iota v d x plus iota d y। अब ये आ गए हमारे पास। तो फिर यहाँ से हमें ग्रीन्स थ्योरम का यूज लिया हमने फ्रेंड्स। ग्रीन्स थ्योरम की हेल्प से हम इसको, जो ग्रीन्स थ्योरम ने लास्ट वीडियो में पढ़ी हुई है और उसकी हेल्प से हमने इसको ये लिख लिया, minus del v upon del x minus del u upon del y d x d y plus iota double integration of del u upon del x minus del v upon del y d x d y। तो यहाँ से हमने सी आर इक्वेशन, क्योंकि जो फंक्शन था वो एनालिटिक था, तो एनालिटिक फंक्शन है तो इसलिए हमने सी आर इक्वेशन की हेल्प ली। सी आर इक्वेशन क्या कहते हैं friends, minus del v upon del x बराबर होता है del u upon del y and del v upon del y बराबर होता है del u upon del x।
अब यहाँ से हमने इसको चेंज किया तो पहले क्या कहते हैं minus del v upon del x की जगह del u upon del y, और यहाँ से हमारे पास ये minus del u upon del y को सेम रखा। उसके बाद हमने क्या किया, हमने यहाँ पे del v upon del y को हम चेंज करेंगे del u upon del x से, ये चेंज हो गया। तो हमारे पास ये जो है del u minus del y minus del u upon del y ये जीरो हो जाएगा प्लस आयोटा और ये जीरो हो जाएगा। तो जो ये इस तरह से फ्रेंड्स हमारे पास जीरो आ जाएगा, ये जीरो ये जीरो रिप्लेस करने के बाद तो जीरो प्लस जीरो आयोटा बराबर जीरो। तो यहाँ से integration of f z d z equal to zero. अब एक नोट है हमारे पास, वो देखते हैं। If there is no pole inside and on the counter on the contour then the value of the integral of the function is zero. यानी कोई फंक्शन है उसके जो सर्कल है, जो सॉरी क्लोज कर्व है, उस पर कोई उसके अंदर कोई पोल नहीं है। There is no pole inside and on the contour, यानी उस पर कोई पोल नहीं है। पोल क्या होता है फ्रेंड्स, जहाँ पे हमारे पास फंक्शन की वैल्यू इनफाइनाइट जाती हो तो उस पॉइंट को कहते हैं कि ये पॉइंट जो है पोल है। अगर कोई पोल नहीं है तो उस कंडीशन में हमारे पास इंटीग्रल ऑफ फंक्शन जो होता है जीरो होता है। अब जैसे इसको हम सॉल्व करते हैं, find the integration of C 3z square plus 7z plus 1 dz और sorry z plus 1 dz where C is the circle mod z equal to 1/2। अब फ्रेंड्स ये हमारे पास जो सर्कल है वो उसकी रेंज क्या है, जेड मोड जेड बराबर 1/2, यानी कि इसकी जो रेडियस है वो 1/2 तक ही है। यहाँ पे हमारे पास ये, यहाँ पे हमने ड्रॉ किया इसको, ये एक्स बाई एक्सिस, तो यहाँ पे 1/2 और ये 1/2, यानी इसकी रेडियस जो है वो 1/2 है। अब यहाँ पे सॉल्यूशन करते हैं। Pole of the integrand are given by putting the sorry pole of integral जो है वो किस तरह से दिया जा सकता है। हमारे पास जो डेनोमिनेटर है उसको जीरो के इक्वल पुट करने पर, z plus 1 बराबर जीरो के इक्वल पुट करने पर, तो फिर उसको जीरो के इक्वल पुट किया तो हमारे पास z plus 1 equal to 0 and z equal to -1, क्योंकि z equal to अगर -1 पुट करते हैं तो ये वैल्यू जो जाएगी इनफाइनाइट पे जाएगी। तो इस कंडीशन में z equal to -1 जो है वो एक पोल है, but z equal to -1 friends हमारे पास यहाँ से बाहर आएगा। Z equal to -1 जो होगा यानी कि जो पॉइंट होगा वो इस सर्कल से बाहर होगा, क्योंकि z बराबर 1/2 इसके अंदर है, जो z less than equal to 1/2 है वो सारे पॉइंट इसके अंदर हैं। तो z equal to -1 जो पॉइंट होंगे वो सब बाहर होंगे इसके। तो उस कंडीशन में हम कहेंगे जो सर्कल का जो पोल है वो बाहर है। The given circle mod z equal to 1/2 with centre at z बराबर 0 and radius 1/2 does not enclose any singularity of the given function, यानी इसी फंक्शन की कोई भी सिंगुलरिटी नहीं है। सिंगुलरिटी क्या होती है फ्रेंड्स, जहाँ पे फंक्शन फंक्शन जो होता है वो सॉरी जहाँ पे उसका पोल जो होता है वो पॉइंट को हम कहते हैं सिंगुलरिटी। क्या है, उसकी कोई भी सिंगुलरिटी नहीं है, does not include any singularity of the given function. तो यहाँ से हम कह सकते हैं कोसी इंटीग्रल थ्योरम की हेल्प से कि इसका जो सॉल्यूशन इंटीग्रेशन जो होगा वो जीरो होगा। अब उसके बाद नेक्स्ट एग्जांपल लेते हैं, evaluate integration of C d z और z square plus 9 where C is z plus 3 iota बराबर 2 and mod z equal to 5। यानी हमारे पास एक इंटीग्रल है और उसके लिए हमें सॉल्व करना है इसको। और z plus 3 iota बराबर 2 है और मोड z बराबर 5 है, तो हमारे पास इंटीग्रेशन है, दो इंटीग्रेशन दिए हुए हैं। एक हमारे पास ये सर्कल दी सॉरी ये क्लोज कर्व है z plus 3 iota बराबर 2 और सेकंड है हमारे पास मोड z बराबर 5। तो यहाँ पे हमें इंटीग्रेशन करने हैं। तो इन इंटीग्रेशन को कैसे कर सकते हैं, तो सॉल्यूशन देखते हैं। Here F Z बराबर 1 upon z square plus 9। The pole of f z can be determined by equating the denominator equal to 0। तो जेड स्क्वायर प्लस 9 को हमने 0 के पुट पर कर दिया, तो z equal to plus minus 3 iota। अब फ्रेंड्स जेड जो फर्स्ट सर्कल था वो क्या था हमारे पास, जेड प्लस 3 आयोटा बराबर 2 और सेकंड है जेड बराबर 5। तो यहाँ पे होगा जेड स्क्वायर बराबर 9 है, z equal to plus minus 3 iota। जो प्लस माइनस 3 आयोटा यानी एक तो माइनस 3 आयोटा यहाँ होगा और प्लस 3 आयोटा यहाँ के कहीं ऊपर होगा। पोल एट जेड बराबर minus 3 iota lie in the given circle, क्योंकि अब सर्कल पर हम देखते हैं तो ये z plus 3 iota equal to 2, यानी कि ये जो है रेडियस है और ये जो पॉइंट होता है वो उसका सेंटर होता है friends. Z minus a equal to r होता है, यहाँ पे ए जो होता है वो सेंटर होता है। तो यहाँ पे ए को देखते हैं तो माइनस 3 आयोटा ये है, तो ये जो सर्कल है उसका पॉइंट है जो माइनस 3 आयोटा। तो एक पॉइंट जो एक जो सेंटर है पोल है वो माइनस 3 आयोटा है जो इस सर्कल के अंदर है। तो उस कंडीशन ऑफ इंटीग्रेशन कैसे निकालेंगे फ्रेंड्स, पोल एट जेड बराबर minus 3 iota lie in the given circle C, then f z d z बराबर integration of 1 upon z square plus 9 d z। तो इसको क्या लिख सकते हैं, 1 upon z plus 3 iota z minus 3 iota d z। तो यहाँ से इसको हम लिख सकते हैं friends integration of 1 upon z minus 3 iota 1 minus z upon 3 iota और अपॉन जेड प्लस 3 आयोटा। अब फ्रेंड्स यहाँ पे हम देखते हैं z plus 3 iota z minus 3 iota ये जो है हमारे पास, so z plus 3 iota only एक सिंगुलरिटी है। हम आगे पढ़ेंगे अगर सिंगुलरिटी का ऑर्डर 1 2 हो थर्ड हो तो उस कंडीशन में क्या फॉर्मूला होता है वो हमें आगे पढ़ेंगे। अगर यहाँ पे हमारे पास इसकी जो पावर है यानी उसकी जो ऑर्डर है वो ओनली 1 है, तो सिंपली 2 पाई आयोटा इसका हो जाएगा और 1 minus z minus 3 iota, z बराबर माइनस 3 आयोटा पुट करेंगे तो हमारे पास 2 pi iota 1 minus minus 3 iota minus 3 iota, तो ये हो जाएगा माइनस पाई बाई 3।
फ्रेंड्स हम नेक्स्ट वीडियो में ये पढ़ेंगे अगर इसकी पावर स्क्वायर हो, थर्ड क्यूब हो, तो ये फॉर्मूला किस तरह से चेंज होता है, ये भी हम नेक्स्ट वीडियोज में पढ़ेंगे। ये जब है हमारे पास जब ऑर्डर जो पोल है उसका ऑर्डर 1 हो, उस कंडीशन में हम सिंपली 2 पाई आयोटा यहाँ से, क्योंकि जो उस जिस पर हमारे पास पोल है वहाँ पर 2 पाई आयोटा, बाकी जिस पर पोल नहीं बन रहा है उसके लिए 1 upon z minus 3 iota और z equal to minus 3 iota। तो 2 पाई आयोटा और ये हो गया 1 upon minus 3 iota minus 3 iota, तो इसको सॉल्व करेंगे तो माइनस पाई बाई 3 इसका आंसर आ जाएगा। सेकंड पार्ट इसका देखते हैं। बोथ the pole z बराबर 3 आयोटा एंड z बराबर माइनस 3 iota lie inside the given circle, क्योंकि z बराबर जो सेकंड वो थी हमारे पास वो थी z बराबर 5, तो z बराबर 5 यानी ये यहाँ पे 5 है, यहाँ पे 5 है, तो 3 आयोटा और माइनस 3 आयोटा दोनों अंदर हैं उसके, तो यहाँ से integration of f z d z बराबर 1 upon z square plus 9 d z, तो इसको लिख सकते हैं integration of z plus 3 iota z minus 3 iota d z। अब फिर उसके बाद आ गया हमारे पास integration of 1 upon z minus 3 iota z plus 3 iota d z plus 1 C2 जो है वो हमने 1 upon z plus 3 iota upon z minus 3 iota d z। तो C1 और C2 अलग अलग इस तरह से चेंज कर लिया हमने कि C1 जो है नीचे वाला पार्ट है और C2 जो है ऊपर वाला पार्ट है। तो इस तरह से हमने इसको दो पार्ट में डिवाइड कर लिया। तो ये हो गया हमारे पास 2 पाई आयोटा और यहाँ पे z बराबर माइनस 3 आयोटा लिख दिया, इस तरह 2 pi iota z plus 3 iota z बराबर 3 आयोटा लिख दिया। तो इसको सॉल्व किया तो हमारे पास इसका सॉल्यूशन जो आ गया वो 0 आ गया। अब फ्रेंड्स हम देखते हैं extension of Cauchy's theorem to multiple connected region. If f z is analytic in the region R between two simple close curve C1 and C2, यानी कोई दो सिंपल क्लोज कर्व है C1 and C2 के बीच में एफ जेड जो है वो एनालिटिक फंक्शन है, then हमारे पास f z C1 f z d z बराबर C2 f z d z। Proof, इसको प्रूफ पढ़ते हैं हमारे पास, चूँकि integration of f z d z बराबर 0, जो कि हमारे पास फर्स्ट से जो पहले जो थ्योरम पढ़ी थी कोची इंटीग्रल थ्योरम, उसमें हमारे पास ये था हमारे पास where the path of integration is along A B, यानी अगर इंटीग्रेशन का पाथ जो अलोंग है ए बी है, and curve C2 is clockwise direction and along BA and along C1 is anti clockwise direction, यानी ए बी इसके तो हमारे पास क्लॉकवाइज डायरेक्शन है और अगर बी ए के चलते हैं तो एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन है। तो हमारे पास A B f z d z यानी कि C1 जो है हमारे पास यहाँ पे देखते हैं C2 जो है वो क्लॉकवाइज डायरेक्शन में और C1 जो है एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। फ्रेंड्स यहाँ से देख सकते हैं तो एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन और क्लॉकवाइज डायरेक्शन।
तो यहाँ से हमारे पास ये हो गया a b f z d z minus c two f z d z plus b a f z d z plus c one f z d z equal to 0। यानी हमारे पास पूरा इंटीग्रेशन जो इसके ए बी, उसके बाद ये c2, ये c1, इस तरह से हमारे पास इंटीग्रेशन का उन्होंने पूरा इसको लिख लिया है। ये तो क्लॉकवाइज डायरेक्शन और ये एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन ये हो गया। तो यहाँ से इंटीग्रेट यहाँ से हो गया हमारे पास minus c2 f z d z plus c2 f z d z equal to 0 as a b f z d z equal to minus b a f z d z। यानी कि चूँकि ए बी ये क्लॉकवाइज डायरेक्शन, ये एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन है, सिर्फ डायरेक्शन चेंज हुआ है, यानी जो डायरेक्शन हम इंटीग्रेशन ए टू बी कर रहे थे उसको हमने बी टू ए कर दिया। तो उस कंडीशन में हमारे पास ये दोनों का साइन चेंज हो जाएंगे, यानी इसका जो साइन जो होगा, अगर ये एक्स है, इसका वैल्यू एक्स है, तो इसकी वैल्यू जो होगी माइनस एक्स होगी। तो इस तरह से ये हमारे पास जीरो हो जाएगा। तो यहाँ से हो गया हमारे पास minus c2 f z d z plus c2 f z d z equal to 0। तो यहाँ से इसको हम इस साइड में ले गए तो c1 f z d z equal to c2 f z d z हो गया। तो ये हमारे पास इसका जो सॉल्यूशन है वो आ गया। और इसके कोरोलरी है, अगर हमारे पास इस तरह से क्लोज कर्व है, C1 एक एंटी क्लॉकवाइज है, बाकी सारी क्लोज कर्व C2 और क्लॉकवाइज है, तो हमारे पास c1 f z d z बराबर c2 f z d z plus c3 f z d z plus c4 f z d z। अब फ्रेंड्स हम देखेंगे कोची इंटीग्रल फॉर्मूला क्या होता है। कोची इंटीग्रल फॉर्मूला क्या होता है, if f z is analytic within and an closed curve C1, then if a is any point within C1 then f a बराबर होता है 1/2 पाई आयोटा और integration z f z upon z minus a d z। यानी हमारे पास कोई एक क्लोज कर्व है और एक कोई पॉइंट है, तो उस पॉइंट पे हमारे पास जो उसका इंटीग्रेशन होता है वो 1/2 pi iota f z z minus a d z के इक्वल होता है। प्रूव करते हैं, consider the function f z z minus a which is analytic at all point within C। यानी हमारे पास ये कोई फंक्शन है f z z minus a, ये जो फंक्शन है वो हर फंक्शन पे एनालिटिक है, ओनली किस पॉइंट को छोड़ के, एक्सेप्ट जेड बराबर ए। जेड बराबर ए पे हमारे पास इसकी वैल्यू इन्फिनिटी हो जाएगी, तो वहाँ पे ये फंक्शन कॉन्टिन्यूस नहीं रहेगा, तो ये एनालिटिक भी नहीं होगा। With the point A as centre and the radius r, draw a small circle C1 lying entirely within C। यानी एक जो पॉइंट था इसके हमने एक हमारे पास इसके सर्कल बनाया जो कि उसकी रेडियस हमने इतनी छोटी रखी कि जो सर्कल है वो पूरे इस सर्कल, इस जो बड़ा वाला सर्कल है सी उसके अंदर आ जाए। तो ये C1 lying entirely within C। Now f z z minus a is analytic in the region between C and C1, hence by Cauchy integral theorem. क्योंकि अब यहाँ से हमारे पास जो f z z minus a जो है वो इन सभी रीजन्स पे एनालिटिक है। Hence by Cauchy integral theorem से हमारे पास फॉर मल्टीपल कनेक्टेड रीजन के लिए क्या कह सकते हैं, मल्टी जो हमने जस्ट अभी पढ़ी थी, f z d z upon f z d z z minus a बराबर c one f z z minus a d z equal to f z minus f a plus f यानी एफ ए माइनस क्या एफ ए प्लस क्या z minus a d z। तो ये हो गया f z minus f a z minus a d z plus f a d z upon z minus a where any for any point of C1। Now f z minus f a z minus a d z बराबर ये क्या हो गया हमारे पास 0 to 2 पाई, और इसको हमने पोलर फॉर्म में बदल लिया तो ये हमारे पास z की जगह क्या लिख सकते हैं, ए प्लस आर ई की पावर आयोटा थीटा। तो अगर एक z बराबर ये है हमारे पास जनरल फॉर्म में, तो हमारे पास z minus ए बराबर आर ई की पावर आयोटा थीटा ये होता है, तो डी जेड बराबर हो गया आर आयोटा ई की power iota theta of d theta. तो यहाँ से हमारे पास ये हो गया f a minus a plus r e की power minus theta minus f a r e की पावर आयोटा थीटा और आयोटा आर ई की power iota theta of d theta. तो यहाँ से ये कट जाएगा और जैसे are tends to 0 जाएगा हमारे पास, ये are tends to 0 जाएगा, ये एफ ए पे जाएगा और f a minus f a पूरा ये 0 हो जाएगा। तो यहाँ से हम ये कह सकते हैं कि 0 to 2 pi f a plus r e की power iota theta minus f a iota d theta बराबर 0, where r tends to 0। जैसे जैसे are tends to 0 जाएगा ये वैल्यू जो हो जाएगी हमारे पास 0 हो जाएगी। तो यहाँ से हमारे पास सेकंड पार्ट बच गया c1 d z z minus a बराबर 0 to 2 pi r e की power iota theta d theta r e की पावर आयोटा थीटा। तो 0 to 2 pi iota d theta इनको 2 पाई आयोटा, ये इसका इंटीग्रेशन आ गया हमारे पास। Putting the value of integral in RHS of 1 we have, जो RHS 1 था इसमें इसकी वैल्यू हमने 0 निकाल ली, इसमें हम पुट करेंगे वैल्यू, तो हमारे पास ये एफ ए और 2 pi iota f z d z z minus a बराबर 0 plus f a 2 pi iota। तो यहाँ से एफ ए बराबर आ गया 1 upon 2 pi iota integration of f z d z। अब फ्रेंड्स हम पढ़ने वाले Cauchy integral formula for the derivative of an analytic function, यानी कोची इंटीग्रल फार्मूला जो कि किसी डेरिवेटिव के लिए कोई एनालिटिक फंक्शन है उसके डेरिवेटिव के लिए। If a function f z is analytic in a region R then its derivative at a point z बराबर a of R is also analytic in R। ये कोई फंक्शन है एफ जेड, वो अगर एनालिटिक है एक रीजन are में, then उसका डेरिवेटिव जो होगा वो भी जेड बराबर ए पर एनालिटिक होगा। एंड is given by, उसका डेरिवेटिव जो इस तरह से दिया जाता है एफ डैश ए बराबर 1 upon 2 pi iota integration of f z z minus a का whole square d z, where C is any close curve in R surrounding the point z बराबर ए, यानी कोई जो सी जो है क्लोज कर्व है जो कि हमारे पास जेड बराबर ए के आसपास के जेड बराबर ए के आसपास कर्व है, और वो कर्व इस तरह से है कि जो हमारे पास आर है उसके अंदर है, पूरी तरह से आर के अंदर वो कर्व है।
प्रूफ पढ़ते हैं। We know by Cauchy integral formula, जो अभी कोची इंटीग्रल फार्मूला पढ़ा उससे हमने देखा था हम एफ ए बराबर 1/2 pi iota integration of g integration in close curve f z z minus a d z. Differentiating one with respect to a. अब इसको हमने जो इक्वेशन फर्स्ट थी ये वाली इक्वेशन, इसको with respect to a differentiate किया हमने। तो डिफ्रेंशिएट करने पे हमारे पास ये आ गया f dash a equal to 1/2 pi iota integration of g c f z del upon del a 1 upon z minus a d z। तो यहाँ पे इसका इंटीग्रेशन होगा, तो फिर इसका इंटीग्रेशन होने पे हमारे पास इसका इंटीग्रेशन जो होगा वो इस तरह से होगा हमारे पास del upon del a 1 upon z minus a, या इसको del upon del a z minus a inverse, तो ये होगा माइनस जेड माइनस ए का माइनस पावर और जेड माइनस ए का होगा तो -1, तो यहाँ माइनस माइनस कट जाएगा तो 1 अपॉन जेड माइनस ए का स्क्वायर। तो फ्रेंड्स ये हो गया हमारे पास एफ डैश से बराबर 1/2 pi iota f z z minus a का स्क्वायर डी जेड। अब ये हमारे पास जो हमें प्रूव करना था, similarly f double dash a निकालेंगे तो 2 factorial upon 2 pi iota f z z minus a का क्यूब डी जेड। अगर एन टाइम डिफ्रेंशिएट करना हो तो n minus 1 factorial 2 pi iota f z upon d z z minus a की पावर n plus 1। तो इस तरह से हम इसका इंटीग्रेशन निकाल सकते हैं। अब फिर नेक्स्ट लेक्चर में हम जो पढ़ेंगे, नेक्स्ट लेक्चर में हम इसके जो अब तक जो हमने पढ़े थे उसके हम एग्जाम्पल्स लेंगे। नेक्स्ट लेक्चर में हम उसके एग्जाम्पल सॉल्व करेंगे। Thank you friends.